महेंद्र सिंह धोनी, जिन्हें आम तोर पर MS धोनी या कैप्टन कूल के नाम से जाना जाता है, भारत के सबसे प्रतिष्ठित क्रिकेटरों में से एक हैं। वह अपने असाधारण नेत्रित्व कौशल और भारतिये क्रिकेट में योगदान के लिए प्रसिद्ध हैं। यहां उनके जीवन के बारे में कुछ प्रमुख तथ्य दिये गए हैं। और अपने शुरुवाती वर्षों में उन्होंने आर्थिक रूप से संघर्ष किया। क्रिकेट करियर तथ्य नंबर 6 धोनी ने दिसंबर 2004 में बांगलादेश के खिलाफ एक दिवसिये मैच में भारतिये क्रिकेट टीम के लिए पदारपन किया। 2007 में उद्गाटन ICC T20 विश्वकप के दौरान उन्हें प्रसिद्ध मिली जब उन्होंने भारतिये टीम को जीत दिलाई। तथ्य नंबर 6 2008 में धोनी सभी प्रारूपों, टेस्ट, वन डे और T20 में भारतिये क्रिकेट टीम के कप्तान बने। तथ्य नंबर 7 उनकी कप्तानी में भारत ने महत्वपूर्ण उपलबधियां हासिल की। जिनमें 2011 ICC क्रिकेट विश्वकप जीतना और टेस्ट क्रिकेट में नंबर 1 रैंकिंग तक पहुँचना शामिल है। तथ्य नंबर 8 धोनी को उनके शांत स्वभाव, तेज क्रिकेट कौशल और एक बल्लेबास के रूप में उनकी फिनिशिंग, क्षमताओं के लिए जाना जाता है। तथ्य नंबर 9 वह भारतिये क्रिकेट इतिहास के सबसे सफल कप्तानों में से एक है। वन डे और टी ट्वेंटी रिकॉर्ड तथ्य नंबर 10 धोनी के नाम सीमित ओवरों के क्रिकेट में कई रिकॉर्ड हैं, जिनमें एक दिवसीय मैचों में विकेट कीपर के रूप में सबसे ज्यादा शिकार और अंतर राष्ट्रिय क्रिकेट में सबसे ज्यादा तथ्य नंबर 11 वह अपने मैच विजेता प्रदर्शन और उच्च दबाव वाली परिस्थितियों को संयम के साथ संभालने की क्षमता के लिए प्रसिद्ध हैं। तथ्य नंबर 14 पंदरा अगस्त 2020 को धोनी ने एक शांदार करियर के अंत के साथ अंतर राष्ट्रिय क्रिकेट से सन्यास की घोशना की। आईपियल और चेननई सुपर किंग्स CSK तथ्य नंबर 15 धोनी इंडियन प्रीमियर लीग आईपियल में एक प्रमुख व्यक्ति रहे हैं। उन्होंने 2008 में शुरुआती आईपियल सीजन के बाद से चेननई सुपर किंग्स CSK की कप्तानी की है जिससे टीम को कई आईपियल खिताब मिले हैं। व्यक्तिगत जीवन तथ्य नंबर 16 धोनी ने 2010 में साक्षी रावत से शादी की और दमपती की जीवा नाम की एक बेटी है। तथ्य नंबर 17 वह मोटर साइकिलों के प्रती अपने प्रेम के लिए जाने जाते हैं और उनके पास बाइकों का एक महतुपूर्ण संग्रह है। व्यापार के कारोबार तथ्य नंबर 18 एमेस धोनी ने व्यवसाय में कदम रखा है, विभिन कमपनियों में हिस्सेदारी ली है और सेवेन नाम से अपना खुद का लाइफस्टाइल ब्रैंड लॉंच किया है। पुरसकार और सम्मान तथ्य नंबर 19 धोनी को कई पुरसकार मिले हैं, जिनमें भारत का तीसरा सबसे बड़ा नागरिक पुरसकार पद्म भूशन और भारत का सर्वोच खेल सम्मान राजीव गांधी खेल रत्न शामिल हैं। सेवा निवृत्ती के बाद तथ्य नंबर 20 सेवा निवृत्ती के बाद धोनी IPL में अपनी भूमिकाओं के माध्यम से क्रिकेट से जुड़े रहे और वह भारतिये क्रिकेट में एक प्रभावशाली व्यक्ति बने रहे। एक छोटे शहर के लड़के से भारत के क्रिकेट दिगजों में से एक तक MS धोनी की जीवन यात्रा, उनके समरपन, नेत्रित्व और भारतिये खेलों में योगदान का एक प्रमान है। उन्होंने क्रिकेट जगत पर एक अमिट छाप छोड़ी है और दुनिया भर के महत्वा कांक्शी क्रिकेटरों और प्रशनसकों को प्रेरित करते रहे हैं। आपको मेरी यह जानकारी अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब और लाइक शेर कर देना।